आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमश्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ दंदिनी आदव उत्रप्रदेश के आर्थिकुन नति के लिए लखनौ में ग्लोबल इनीवस्टर समिट आयूजिन के शुरुवात हो चुकी है और सीधा रूख करते हमारे बियोग चिफ गॉराश रिवास्ताओ के पास बतादे कि आज Global Investor Summit की शुरुवात हो चुकी है देश के तमाम उद्योगपती यहां पर उपस्तित हुए थे आपको यह भी बतादे कि प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में कहा था यूपी जो है संभावनाव का प्रदेश है इसके थोड़ी देर पहले ग्रे मंत्री अमिश्या ने अपना संबोधन दिया है वही पर उन्होंने ये भी कहा कि कानून बेवस्ता यूपी में पहले से बहुत ज़्यादा बहतर हुई है और अब सिधा रूप करते हैं हमारे ब्यूरो चुई गोहरा श्रीवास्ताव के पास नन्या आपको मेरी वावाज आ रही है जी गवर्व जी नन्य इन्वेस्टर सम्मेट जो इतिहास यहां बनाया है 10 लाग करोड से सुरूबात हुई थी 15 लाग करोड, 17 लाग करोड, 22 लाग करोड, 27 लाग करोड कहा जा रहा है कि 29 लाग करोड के M.E.U. साइन हो चुके है यानि उत्तप्रेश में उत्तंप्रेश बनाने की दिशा में एक ऐसा इतिहास बनाया गया है जो साइर देशा पहनिवार हुआ है किसी राज में बड़ी इन्वेस्टर सम्मिट आयूत हुई है 21 देशों के धोज लगा आगए बड़ा बड़े प्यमारे पर काम हुए और इत्ते बड़े M.E.U. साइन हो के सपस्ट हो गया है कि जो नीती ती सरकार की वो बहतर थी और इत्ते बड़ी सम्मिट हुई है और इतना बड़ा M.E.U. साइन हुआ है इस मुद्धे बार करने के लिए हमाँ साथ समय उत्तम प्रदेश सरकार के M.L.C. रामचन प्रदान मौजूरे जानते हैं कि इन्वेस्टर सम्मिट के बार वे क्या कहना चाहते है और जो इतियास सरकार बनाई है उस पर आपकी क्या रहा है देखे गवर जी ये एक उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश और उद्दम प्रदेश नहीं जा रहा है आज सबसे पहले तो मैं आगो ताहूं कि यहां भी इंडेस्टिलिस्ट आएगा जो भी इन्वेस्टर आता है उसको पहले माहौल होना चाहिए आज वो माहौल उत्तर प्रदेश की सरकार ने योगी आदितनाज जी ने जो माहौल दिया है उसकी वज़े से पूरे देश का पूरे दुनिया भर के लोग यहां इंवेस्टर लोग आ जा रहे है क्योंकि जो पहले क्या होता था पहले की सरकारों में इस तरह का महौल है सब सबसे पहले कानुन व्योवस्ता कर प्रश्रोट था क्योंकि जब इंवेस्टर आता बिना भै बिना डर किसी दवाव में अपना यहां इंवेस्ट करें और यहां को इंडिस्ट्री लगाए लेकिन यहां पहले नहीं था लेकिन इसके लिए मैं अपने मानी मुखमंती जी को इस बात के लिए बढ़ा ही देना चाहता हूं मैं उनका अभार वेक करना चाहता हूं कि पूरे प्रदेश के अंदर जो आज पूरे प्रदेश में एक माहौल बना लोगों के अंदर बिना भै के कुछ काम करने के एक्चा हो गए इसलिए आज पूरे दुनिया भर से यहां सबसे बड़ी बात यह आज यहां पर देखते होंगे आप कि बड़े उद्योग पतियों के साथ साथ जो नौजवान है युवक हैं इस्टार्टप वाले हैं जो में समी के तहतार हैं वो जो छोटे-छोटे उद्योग लगा करके यहां पर जो दिखाई दे रहे हैं सबसे ज् इंवेस्टमेंट होने जा रहा है मैं समझता हूं कि भारत में पहला ऐसा उत्तर प्रोदेश होगा जहां पर इतना बड़ा इंवेश्मेंट इनेस्ट फिस्टिन लोग उत्साहित है इसको करने के लिए इस लिए मैं पूरे प्रoritश के लोग के लिए ये गर्व की बात है हर बर्क गर्व की बात है कि हर वर को यह आज पूरे प्रदेश में आईसा महाल मिला विपक्ष के लोग जो बोल रहे ना इसके पहले उन्हें ने भी इनिवेस्टर समिट कराई थी उसमें मैं आपको बता रहा हूं कि जो कुछ ही इंडुस्ट्रिस्ट आये और आने के बाद टाइंटाइं फिस हो गया एक रुपए का भी इन्वेस्ट्मेंट नहीं हुआ लेकिन आप इसके पहले भी हमारी भारती जंता पार्टी की सरकार मानी योगी आदित नाजी की सरकार ने समिट किया था आज आज तो सार आज देख रहे हैं कि मानी योगी आदितना जी के नेतत्त में आज इतना बड़ा काम हो रहा है पूरे देश में सबसे ज्यादा अगर कहीं पर लाइन आडर की विवस्था ठीक हुई है कानून विवस्था ठीक है आज इन्वेस्टर यहां पर लालाइत हो रहे हैं आने के लिए उनको ऐसा माहौल मिल रहा है इसके लिए आज वो विपक्ष के लोग खिस्याए हुए हैं खिस्यानी विल्ली खंबाना अच्छा हमां से समय उत्तरप्रदेश की राजधाई लखनू से बखसी तरह से बिराएक योगी सब्सक्रा मोजुद है बड़ा यहां पर इतिह हें कि इंवेस्टर सम्मेट में जो इतिहास बना है क्या कुछ माएने होने वाले आने वाले समय के क्या उत्रप्रदेश की एक तस्मीर बदलने वाली है अभी आप 29 लाक करोड की बात कर रहे थे मैं ठोड़ा करेक्ट कर दूँ तेंतिस लाग उनसट लाग करोड के MOU साइन हो चुके हैं और निच्चित तौर पे यह इस सरकार की सबसे बड़ी सफलता है जो लोग इस बात पर प्रेश्ची ने लगा रहे थे कि इतने दस लाग करोड भी नहीं आएगा ये वो लोग हैं कि जिनके सासर में कानू ब्यवस् आने जाने के साधन नहीं थे नौजवानों को प्रेड़ करने की छमता नहीं थी वो लोग ऐसे प्रश्ट उठा रहे हैं लेकिन आज की तारीक के अंदर आप देखें उत्तरपदेश में जितनी हाइवे हैं मुझे लगता है देश के किसी भी स्टेट के अंदर नहीं है स्टेट हाइवे नहीं हो दूसरा प्रतिभाओं की अमारे प्रदेश में कभी कमी नहीं थी उनका उपियोग नहीं हो पार आता वह बाहर चले आते थे प्रतिभाएं भी है और जमीनी तोर पर सरकार ने जिस तरीके से कानून विवस्था में काम किया है वह अपने में एक अ आपने अनुबों किया होगा कि 20 21 देशों के वुद्युक्ति आज यहां पर आए हुए हैं यहां तक कि UAE के मंत्री भी यहां पर मौद हैं तो कुछ सोच करके यहां उनको लगता है कि अगर पूरे भारत के अंदा इंवेस्ट करने के लिए सबसे ज्यादा सुलब कोई आम चुनाओं अगली साल है इस पूरे चुनाओं में इस इंवेस्टर सम्मिट का प्रभावतों पढ़ने वाला है यह लाजमी है पर सबसे महत्पूर बात है क्या इस बीजेपी सांसे राज्यों में जिस तरह से इसकी नजीर पेस की जाएगी तो आने बाले आपको लगता जो यूभा बर्ग से ले जो भी हमारे लोग हैं चाहे वह किसी भी वर्क हो वह पूरी तरीके से भारति जन्ता पार्टी के प्रति समरपित हैं चुनाओं का इतना संबंध मैं यह तो नहीं कह सकता लेकिन ऐसा क्यों है कि जो भार्रति जन्तापाटी की जहां-जहां सरकार ह तो पीछे बड़ा कारण यह हम कानून ब्यवस्ता पर दिया में देते हैं हम जो जो भी वियापाजी है जो उद्योग पती है उनको जो भी फैस्ट इमिल्नी चाहिए हम उन पर दियान देते हैं तो यह थी हमाए साथ योगे स्टकलाज जो की मक्सी से तलाब से बिढाया कि इनका कहना है कि सरकार जो काम कर रही है वो बीजेपी सासे दाज्जों में क्यों हो रहे हैं क्योंकि वहाँ पर लोग निवेसक समझ चुके हैं कि लान अडर की स्थिती हो चाहे निवेसक की स्थित और आम चुनाव में भी सबको नजर आएंगे गौरफ देखा जाये तो वहाई ग्रे मंत्री अपने संबोधन में बोले कि यूपी में जिस तरीके से ये सम्मिट क्या जा रहा है कहीं न कहीं ये तीन दिवसी सम्मिट जो है यूपी का इतिहास बदलेगा जी बिल्कुल यहां पर गरामंति ने जो बात कहीं हैंतीम क्योंकि यहँ पर जोय सम्मिट की यह चर्चा में रहे कि संमिट नहीं और पर्ञी में〜 यह पर नाम आया था और 25 मार्श को उत्तप्रिस के मुखमंत्री की रूप में योगी अर्किनार ने दूसरी बार यहां पर अपनी सरकार बनाई थी अधार सिला है कि 10 लाग करोड का लच्छ बढ़कर यहां पर 32 लाग करोड के लच्छ पर पहुंच चुका है और निस्ति रूप से अठारा हजार चांसो त्रेपर अहमेश साइन हो कर चुके है कि निवेशों का भरूसा उत्तप्रिस में अब उत्तला आ चुका है जितनी हम कल सब्सक्राइब नहीं कर सकते हो दसलाग करोड कर लच्छ अगर तीनुना बढ़का अब बहुत ज्यादा बहतर हुआ है वहीं उन्होंने बहुत जरूरी है और यहां बहुत जरूरी है कानण व्यस्था जरूरी है और आपने एक चीज़ यहां पर देखी जो एक बड़ा इंब्स्ट्मेंट आया है उसकारण यह है कि यहां निवेस के बिदेश से नहीं आया है यहां निवेस बिदेश से भी आया इसके लाबाद देश के महटपूर जो आपके सहर है बहां पर योगी आदर स्वयम गयते रो से रो में तो कई नए है उनको भी यहां लो़ाने की बाद यहां पर Q कही गई हूए और निवेस देश के बियारा है जो जिल जिले से बीलियंट बराजे बिरिस ने ऐ निवेस है और जो देश के अलाना राज्जों की बड़े-बड़े जगों से निवेश आया है उसी निवेश की है आपने पढ़ना में कि 33 लाग करोड़ों का अलश्या पर हम पाफ उत्ता प्राफ्त कर चुकी है जी गौरत देखा जाये तो जिस तरीके से योगी सरकार ने जो चोड़े न बनती है स्टर्णा होते यसा समेच्छा होती है नीती बनी इस् हमेट को लेका RAW वी काmek अधिए 10 क्लूर्ण की बाहती तहीं शिरा directing से थिंड पर बहुत बहुत धन्यवाद आपका गौरव बतादे कि आज ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का पहला दिन था तेन देविस्टी इस समिट में तमाम उद्योगपती वहाँ पर आज शामिल हुए थे बतादे कि अभी थोड़ी देर पहले ग्रिम हंत्रे अमेश शाह ने अपना संबोधन दिया था उन्होंने कहा कि कानून में यूपी में जो है कानून बहतर हुआ है और इसके इसके बाद उन्होंने MSMI का भी जिक्र किया ODP का भी जिक्र किया तमाम निवेशकों के लिए उन्होंने उनका स्वागत भी किया है और कहा कि उत्रप्रदेश जो है संभावनाव का प्रदेश है यहाँ पर निवेश करने से उन्हें एक अच्छा खासा रिस्पॉंस मिलेगा इस तरह तमाम जानकारी उन्होंने और तमाम बड़ी बाते भी कहीं है वहीं प्राइम टीवी लगाता रहा आपको ग्लोबल इंवेस्टर समिट से लेकर अपडेट देता रहा है और अभी भी दे रहा है तो वहीं अब रुक करते हैं हमारी समधाता सुहानी सिंग की तरफ सुवानी देखा जाए तो आज ग्लोबल इंवेस्टर समिट का पहला दिन था और रोजगार को लेकर तमाम वादे किये गये थे तो किस तरीके से वहाँ पर महौल दिख रहा है क्या लग रहा है जिनने बतादे आज की उत्तर प्रदेश में जो तीन दिवसिये ग्लोबल इंवेस्टर समिट का जो आगाज हुआ है एक इतिहास के रूप में देखा जा रहा है चाहे वो रोजगार हो हर सेक्टर में एक नए उत्तर प्रदेश के रूप में उभर किया रहा है मोदी जी ने भी कहा कि एक तरफ तो डबल इंजन है और दूसरी तरफ है जो सरकार की इरादे हैं और सभी जो परियजनाओं को देखते हुए एक अच्छा एक अलग से तरफ से उत्तर प्रदेश को पहचान मिल रही है एक अलग से दिख रहा है तो वही योगी आदित नात्म के लिए हमारे साथ मर्जूद है भासपा की पूर मंत्री जो सर है और उनसे हम बात करेंगे उत्पल राइजी से कि सर जो यह इतिहास की रुप में देखा जा रहा है ग्लोबल इंवेस्टेश सम्मिट को सर आप किस तरह से कहते हैं और क्या सर देख रहे हैं यह इंवेस्ट हो यह इंफ्राशक्चा देख रहे हैं आज उत्तरप्रदेश भाग रहा है विकास की गति को तो जैसे लगता है दोड़ लगा रहा हो इसमें सब्सक्राइब योगदान है चुकि यह संयोग ही रहा और इस्वर का किरपा थी कि यहां के यहां हमारे देश के सब्सक्राइब मंतरी कासी से और मुख्यमंतरी जी योगी आदितनाज जी हैं दोनों लोगों का जो नित्युत है यह उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने की तरफ निरंतर आगे बढ़ा रहा है कि मुझे सब्से मत्रूल बात यह कहनी थी कि कोई भी प्रदेश या देश विक्सि जो सरकारें थी उसमें सुरचित नहीं मसूस करते थे उद्धमी आपने अभी अपने वक्तम में कहा कि आज उत्तर प्रदेश में 10 लाग का टार्गेट था हो सकता है 26 लागों अभी डिवेंस मिस्टर वोल ले थे आदिनी राजना सिंग जी कि जिस तरह इन्वेस्टर अभ तमाम प्रदिवाएं हैं लेकिन वह आईटिया नहीं पड़ हैं लेकिन कुछ नहीं करने के लिए उन पास पैसा प्लब नहीं धन उप्लब नहीं है तो सरकार इस पे बहुत ही भूभी से सोच रहे हैं उनकी वह योगता के अधार पर उनको आर्तिक मदद हो जिससे पैसे के सकते हैं या तकनिकी छेत में हिंदूस्तान को नया आयान दे सकते हैं इस लेविल पर सोचा जा रहा है और इसमें उत्तर प्रदेश देश का सबस्वड़ा राजी है तो निस्तित तोर पे मुझे लगता है यह इन्वस्टर समीत मील का पत्थर साबीत होगी उत्तर प्रदे नकल्ची है जूटे वादे करती है उनका जो भी वादा है अज तक पूरा नहीं हुआ है अभी बता रहे हैं 32 लाग करोड कर निवे जो एन्मी उसानिल के उसमें से पांच लाग का भी अगर निवेश आ जाए उदर प्रदेश में तो कहना होगा तो इस पर क्या सोचना है क कि नितना है जो बोलें लेकिन अभी आपने देखा को अपराद में अभी एक विकास दूबे का मामला था कितने घंटे में रिजल्ट आया है या तो जेल के अंदर है और खुले में अगर बगाउत करना चाह रहे हैं तो दुनिया को उपर है यह हमारे आधनी मुख मंत्री योगी आधितनाब माराज ने सिद्ध करके दिखा दिया है आप सूची दूसरी बार सरकार कितने दिन उबाद बनी है उत्तर प्रदेश में अगर अगर यह सरकार रिपीट कर रही है तो आधनी क्याना प्रधान मंत्री जी और मुख मंत्री जी के इस प्रताब से जंता की विश्वाज से और पोन देता है जंता देती अगर जंता जनदेश नहों होता तो मैं इसलिए आधनी अकलेस यादो कि वक्तब पर कोई वयान नहीं देना चाहूंगा यह दिक रहा है जैसे अब आपने कहा दस लाग यह बस सकता है यह 30-35-40 लाग तक जा सकता है यह हमको ऐ अधर लग रहा है कि जो पहले 10 लाग का था फिर 17 लाग हो गया सरब 32 लाग बानमेजर करोड के सर अम्यू साइन हुआ है तो क्या सर लग रहा है कि रोजगार्म हो गया सर अन्नी सेक्टरों में भी बढ़ावा सर इससे जो योगी जी सर सोच के लक्ष लेते हो सर पूरा अगर एजुकेस्टन में हिल्थ में अभी एक नौजवान मिला था अलावा नौशिस पढ़ा हुआ है तो उसने पताया कि अभी उसने मियू साइन किया 150 बेट हास्पीटल कर यहीं लखना होगा नौजवान लोगा तो उसको सरकार दे रही है जमीन दे रही है बैंक उसको साथ कंदेश कंदा मिलाकर उसके उसको प्रकति करने के लिए जब इतना सुपधाय में लेंगी तो यह यह जो भीपच कह रही है इसमें कोई दन नहीं है तोटी बात हैं बहुत रोजगार बढ़ेगा जब इन्फरा बढ़ेगा एजिकासन में हेल्थ में डिपेंस में तो कि उसमें नौजवान ही तो समलित होगा तो यह थे हमारे साथ भासपा के पूर्ग मंत्री उत्पल राइजी जिन का कहना है कि यह ग्लोबल इन्वेस्टर सम्मिट जो है तिहास की रुप में देखा जा रहा है और इसमें हर सेक्टर में बढ़ावा मिलेगा चाहे वह बैप हमको पहचान देने वाली है जो कि हर सेक्टर में बढ़ावा मिल सकता है ग्लोबल इन्वेस्टर सम्मिट से इस खबर में बस इतना ही देश जुनिया के तमाम खबरों के लिए देखते रहेए प्राइम टीवी सच साहस सरोकार